देखो नेक्स्ट है हमारा entertainment allowance. Entertainment allowance basically होता क्या है कि जब कभी भी कोई कस्टमर दुकान पे आता है तो कस्टमर को, जैसे मान लो आप कभी भी किसी बड़े शोरूम में जाते हो और कुछ बड़ा डील करने जाते हो, यानी सामान जो परचेज करने जाते हो वो ज्यादा अमाउंट का होता है, तो ऐसे सिचुएशन में दुकानदार जो है वो आपका ध्यान रखता है। ध्यान क्या रखता है, जैसे जाओगे आपसे चाय पूछेगा, अगर टाइम हो गया है दो ढाई बज गए हैं तो लंच भी आपसे पूछेगा, इनफैक्ट लंच भी करवाएगा, और भी अलग-अलग बहुत सारे एक्सपेंसेस हो सकते हैं। तो जब कभी आप कोई भी सामान खरीदने जाते हो तो दुकानदार क्या करता है, आपके हॉस्पिटैलिटी पे कुछ खर्चा करता है। और हर जगह पे ये दुकानदार सेल्फ नहीं बैठा होता। मान लो रिलायंस है, अब रिलायंस के किसी स्टोर पे जाते हो और वहाँ से बहुत बड़ी डील करते हो तो वहाँ पे मैनेजर बैठा होगा, उस मैनेजर से डील करोगे। तो इसी तरीके से वहाँ के मैनेजर या वहाँ के कोई भी जो लीड पर्सन है उसी से आप बात करोगे, लीड पर्सन से, और वो आपके ऊपर कुछ ना कुछ खर्चा करेगा। तो जैसे मान लो आप गए, सपोज करो कि आप बिग बाजार गए और वहाँ से आपने कोई बहुत बड़ा डील किया, तो बिग बाजार का जो मैनेजर है उसकी सैलरी तो पचास हजार रुपए है, सैलरी पचास हजार पर मंथ, लेकिन उसने क्या करा, अपने कस्टमर पे दस हजार रुपए खर्च कर दिए पूरे महीने में। दस हजार कैसे? एक कस्टमर आया था उसको लंच करवाया, फिर एक कस्टमर बाद में भी आया था, टाइम हर एक दो घंटे में भी कस्टमर आए थे, तो कुछ ऐसे प्रीमियम कस्टमर थे जिसके ऊपर उसके दस हजार खर्च हो गए। तो ये दस हजार रुपए जो इसने खर्च किए, फिलहाल तो इसने अभी अपने पॉकेट से खर्च किया मैनेजर ने, लेकिन ये दस हजार ही रिसीव इसे मिल जाएगा। कहाँ से मिलेगा इसे दस हजार रुपए? ये दस हजार रुपए इसको रिसीव कर लेगा ये जो इस बिग बाजार का ऑनर है। जैसे एक इस बिग बाजार का ऑनर का नाम है किशोर बियानी, तो वो क्या करेगा, इसको दस हजार सैलरी तो देगा और सैलरी के साथ दस हजार दे देगा। नेक्स्ट टाइम से क्या प्रोसेस रहेगा इसका, इसको जो भी सैलरी मिलेगा वो सैलरी तो बोलेगा ये लो पचास हजार, और पहले एडवांस में ही इसे कुछ पैसे दे दिए जाएँगे, सात हजार दस हजार, बोलेगा ये रखो, ये आपके किस लिए काम आएँगे, अगर कोई प्रीमियम कस्टमर होता है तो उस पर खर्च करने का। तो एंटरटेनमेंट अलाउंसेस मिलेगा आपको। एंटरटेनमेंट अलाउंस क्या होता है, सैलरी से एक्स्ट्रा अमाउंट दिया जाता है, वो खर्चे के लिए दिया जाता है, बचाना नहीं है आपको इसमें से कुछ भी, खर्च करना होता है। तो एंटरटेनमेंट अलाउंस के अंदर आपके दो तरीके के एम्प्लॉय हो सकते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय एक हो सकता है आपका नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय, जिसको बेसिकली प्राइवेट काम बोलते हो आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में। अगर प्राइवेट एम्प्लॉय है तो उसके लिए होगा फुल्ली टैक्सेबल, लेकिन अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो उसके लिए एग्जेम्प्ट होगा। अब एग्जेम्प्ट मतलब सब पे टैक्स नहीं देना, कुछ पार्ट होगा, इसलिए मैं यहाँ पे लिखूँगा एग्जेम्प्ट लोअर ऑफ। गवर्नमेंट ने कहा है कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो आपके ऊपर खर्चा जो होगा ये मिलेगा, वो एग्जेम्प्ट होगा लोअर ऑफ। जैसे लोअर ऑफ क्या, point number one, entaitenment allowances, entaitenment allowances receive. Number two, maximum limit 5000। Number three, 20% of basic salary. इन तीनों में से जो लोअर होगा वो एग्जेम्प्ट माना जाएगा। अब इसको मैं एक एग्जांपल पे अप्लाई करता हूं, फिर आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये मैं मान लेता हूं एक यहाँ पे कैलकुलेशन, राम जो है ये जॉब करते हैं, अमाउंट और पर्टिकुलर। सपोज करो राम का बेसिक सैलरी, मैं शॉर्ट वर्ड यूज करूँगा, बेसिक सैलरी दस हजार रुपए पर मंथ है, मल्टीप्लाई ट्वेल्व, और इसे पाँच हजार रुपए एंटरटेनमेंट अलाउंस मिला, तो एंटरटेनमेंट अलाउंस रिसीव फाइव थाउजेंड। दो पॉइंट मैंने इसके अंदर डाला कि इसका बेसिक सैलरी है एक लाख बीस हजार और एंटरटेनमेंट अलाउंस पाँच हजार, और ये है गवर्नमेंट एम्प्लॉय, ये है गवर्नमेंट एम्प्लॉय, नीचे ही है, हाँ ये है गवर्नमेंट एम्प्लॉय। अब गवर्नमेंट एम्प्लॉय के अंदर तो कौन से वाला रूल फॉलो होगा, ये वाला। पहले तो हम इसका पूरा टोटल करेंगे, जिसको लिखेंगे ग्रॉस टोटल सैलरी कितना आ गया हमारा, ये सैलरी हो गया। लेकिन इसमें से अब लेस करेंगे डिडक्शन, लेस डिडक्शन कौन से सेक्शन का, 16 सबसेक्शन 2 का डिडक्शन लेस करेंगे। कितना लेस करना है उसका कैलकुलेशन कहता है पॉइंट नंबर 1 चेक करो एक्चुअल रिसीव कितना है, या मैं थोड़ा इसको इंक्रीज कर देता हूं, 10,000 कर देता हूं ताकि एग्जाम्पल ठीक हो जाए। ठीक है, 10,000 कर दिया मैंने। तो 10 एक्चुअल रिसीव कितना पॉइंट नंबर 1 में। पॉइंट नंबर 2 क्या कहता है, maximum limit. Point number 3 क्या कहता है, 20% of basic salary. Basic salary कितना, 1,20,000, 1,20,000 का 20% कहता है कि आपको डिडक्शन मिल जाएगा। अगर ये वाला गवर्नमेंट एम्प्लॉय हुआ तो उसको एग्जम्पशन यानी डिडक्शन मिलेगा, और डिडक्शन होगा लोअर ऑफ कितना, जो तीनों में से कम होगा। तो तीनों में से कम क्या है, तो मैं यहां से लेस कर दूंगा 5,000, यानी टैक्सेबल सैलरी आ जाएगा 25,000। ठीक है, सेम 5,000 मैक्सिमम है, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। इसके बाद सेम अगर देखा जाए, अगर ये प्राइवेट एम्प्लॉय के लिए मैं कैलकुलेट करता तो यहां तक तो सेम ही रहता और यहीं पे खत्म हो जाता, यानी इसके आगे ये सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 का उसके लिए डिडक्शन है ही नहीं, उसके लिए क्या है, फुल्ली टैक्सेबल। तो यहां जुड़ गया तो इसका मतलब फुल्ली टैक्सेबल हो गया। तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय और प्राइवेट, अब जितने भी क्वेश्चन चलेगा हमें जब एम्प्लॉयर को और एम्प्लॉय का रिलेशन देखना है वहां पे गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट को भी ध्यान में रखना पड़ेगा, हमें बिना गवर्नमेंट नॉन गवर्नमेंट को ध्यान में रखे नहीं होगा। तो ये मैंने एक एग्जाम्पल लिखा, आप इसको जब नोट करें तो ये वाला एग्जाम्पल ना इसके नीचे नोट कर लेना और यही एग्जाम्पल सेम इसके नीचे नोट कर लेना, बट यहाँ पे डिडक्शन 16 सबसेक्शन 2 में डाल देना 0 प्राइवेट एम्प्लॉय में, क्योंकि कोई भी डिडक्शन उसमें नहीं मिलेगा। तो आप नोट करिए एक बार एंटरटेनमेंट अलाउंसेस।